Mahendergarh से कांग्रेस प्रत्याशी Rao Dan singh ने आज अपने चुनाव प्रचार अभियान को तेज करते हुए गांव सीसोट, भगडाना, पाली, धोली, जाट, भुरजट सहित आधा दर्जन से भी अधिक गांव में जनसंपर्क अभियान के तहत जनसभाएं कर लोगों से अपने पक्ष में वोट करने की अपील की। इस दौरान गांव-गांव में पहुंचने पर Rao Dan singh का ढोल नगाड़ों और फूल मालाओं के साथ जोरदार स्वागत किया गया। इसके साथ ही Rao Dan singh का अनेक गांवों में ऊंट पर बैठाकर उनका भव्य स्वागत भी किया गया। इससे पहले सुबह Rao Dan singh के समर्थन में गांव माजरा में एक रक्तदान शिविर का भी आयोजन किया गया और इसमें कांग्रेस प्रत्याशी Rao Dan singh के वजन के बराबर 70 यूनिट रक्त एकत्रित किया गया। Mahendergarh जिले में भाजपा से रामबिलास शर्मा की टिकट कटने के बाद विधानसभा क्षेत्र में लगातार Rao Dan singh का प्रभाव बढ़ता जा रहा है और अब गांव में पहुंचने पर भारी भीड़ उनके साथ मौजूद रहती है। इससे Mahendergarh vidhansabha का चुनाव काफ़ी दिलचस्प हो गया है। जिस प्रकार से Mahendergarh में प्रोफेसर रामबिलास शर्मा की टिकट काटकर भाजपा ने उन्हें नाराज किया है, उसके बाद इसका सीधा फायदा कांग्रेस प्रत्याशी Rao Dan singh को होता नजर आ रहा है, क्योंकि इससे पहले दोनों के बीच सीधी टक्कर होती थी, लेकिन अब भाजपा द्वारा कंवर सिंह खातौद को यहां से उम्मीदवार बनाया गया है और उसके बाद लगातार लोग Rao Dan singh के समर्थन में जनसभाओं में उमड़ रहे हैं। गांव में Rao Dan singh के पहुंचने पर उनका भव्य तरीके से स्वागत किया जा रहा है। Rao Dan singh ने इस दौरान लोगों से आने वाली 5 अक्टूबर को कांग्रेस के पक्ष में वोट करने की अपील करते हुए कहा कि जिस प्रकार से भाजपा ने पिछले 10 वर्ष के राज में हर वर्ग को दुखी करने का काम किया है, उन्होंने कहा कि सरकार ने लोगों को फैमिली आईडी और प्रॉपर्टी आईडी में उलझा कर रख दिया है। Rao Dan singh ने उपस्थित जनसभाओं में लोगों को संबोधित करते हुए कांग्रेस की नीतियों के बारे में अवगत कराते हुए कहा कि यदि कांग्रेस सरकार हरियाणा में बनती है तो लोगों को, बुजुर्गों को छः हज़ार रुपये मासिक पेंशन दी जाएगी, 300 यूनिट बिजली फ्री दी जाएगी, इसके साथ ही 500 रुपये में गैस सिलेंडर दिया जाएगा। और उन्होंने बताया कि जिस प्रकार से लोगों के ऊपर लगातार इस भाजपा सरकार ने अत्याचार करने का काम किया है, अब समय आ गया है कि लोग इन्हें वोट की चोट करके इसका बदला लें। उन्होंने कहा कि इस सरकार से 10 वर्ष में हर वर्ग दुखी रहा है, चाहे किसान वर्ग की बात करें या फिर कर्मचारी वर्ग की बात करें, हर वर्ग लगातार इस सरकार से पीड़ित रहा है। उन्होंने कहा कि अब 5 अक्टूबर को कांग्रेस के पक्ष में मतदान करके इससे छुटकारा पाया जा सकता है। उन्होंने लोगों से अधिक से अधिक संख्या में कांग्रेस के पक्ष में वोट की अपील की।
बिल्कुल लॉन्च किया है, उसके अंदर छः हज़ार रुपये पेंशन की है बुढ़ापा पेंशन छः हज़ार रुपये उसके लिए हैंडीकैप के लिए, छः हज़ार रुपये विधवा के लिए, और 25 लाख रुपए हेल्थ सर्विसेज के लिए, उसके इंश्योरेंस के लिए।
जी।
200 300 यूनिट फ्री बिजली की और 500 रुपए का सिलेंडर, सौ गज का प्लॉट, उस पर दो कमरे, एक रसोई, एक बाथरूम बनाने के और अनेकों स्कीमें।
जी। अच्छा क्या मानते हैं हरियाणा में अब की बार किस प्रकार से सरकार बहुमत
शत प्रतिशत सरकार कांग्रेस की बनेगी और बड़े ज़बरदस्त मैंने बहुमत के साथ। सबसे पहला विजन है आईएमटी खुडाना, ताकि उद्योग यहाँ पर आए, बेरोजगारी दूर हो।
जी।
और उसके बाद है मेडिकल कॉलेज सेंट्रल यूनिवर्सिटी के अंदर और शहर का विकास, क्योंकि आज तक शहर उसी जगह पर रुका हुआ है जो आज से दस साल पहले छोड़ा था।
जी।
हमारा सबसे बड़ा यही मिशन है, महंगाई को कम करेंगे, कानून व्यवस्था को ठीक करेंगे, कोई ढकोसला नहीं।
रेवाड़ी नारनौल। आए नहीं है। जी।
हमने ही वेबसाइट लॉन्च किया था, इन्होंने आके काट दिया।
इन्होंने आके काट दिया।
यस, ज़ीरो।
दस साल में बन बना नहीं पाए। तो अब की बार अगर Rao Dan singh जी बन जाते हैं और सरकार भी आ जाती है तो फिर आम जनता mahendergarh की क्या उम्मीद करे?
ये उम्मीद यही करती है कि विकास के कार्य होंगे, रोजगार के लिए हमारे पास आईएमटी आएगी ताकि उद्योग लगे और बच्चों को रोजगार मिले।
जी। एक जिला मुख्यालय को लेकर बड़ी चर्चाएं रहती हैं।
जिला मुख्यालय के भी हमारी सोच है कि हमारी उनकी कुछ प्रक्रिया है पूरा करके और निश्चित तौर पे जिला mahendergarh अलग और नारनौल जिला अलग, दो जिले बनाए।